Hello friend, welcome back to the channel. इस वीडियो में हम 40 इम्पोर्टेंट पॉइंट्स जो timber से रिलेटेड है उस पर डिस्कस करेंगे। इस टाइप का नॉलेज जो है कई बार एग्जाम में पूछे गए हैं, आगे भी पूछे जा सकते हैं, तो वीडियो को आप अंत तक जरूर देखिएगा और कमेंट में ज़रूर लिखिएगा कि ये वीडियो आपको कैसा लगा। Important basic point related to timber, इसमें फर्स्ट है डिसीडियस ट्री। डिसीडियस ट्री क्या होता है? इसका लकड़ी जो होता है काफ़ी हार्ड होता है और यह जो है साल में एक बार अपने पत्ते को जो है गिरा देता है, इसलिए इसको जो है पतझड़ वृक्ष भी बोला जाता है। जैसे कि शीशम हो गया, टीक हो गया, ये सभी जो है डिसीडियस ट्री का एग्जाम्पल हो गया। उसके बाद है कोनिफर। कोनिफर जो होता है इसका जो है पत्ता जो होता है वह कोन के आकार का होता है और लकड़ी जो होता है यह सॉफ्ट होता है। जैसे कि चीड़ हो गया, पाइन हो गया, ये सभी जो है कोनिफर ट्री का एग्जाम्पल है। इसको शंकुधारी वृक्ष भी बोला जाता है। नेक्स्ट है moisture content in a well seasoned timber 10 to 12%। अगर वेल सीजन timber है तब उसमें जो मॉइस्चर कंटेंट होता है वह 10 से 12% के आसपास होता है। काफ़ी इंपॉर्टेंट है, कई बार पूछा गया है। नेक्स्ट है for a building frame moisture content of timber 8 to 12%। अगर एक बिल्डिंग के फ्रेम बनाना है, जैसे हो गया विंडो हो गया, डोर हो गया, तो इस सब के फ्रेम अगर बनाना है तो उस timber में जो मॉइस्चर कंटेंट होना चाहिए वह 8 से 12% के आसपास होना चाहिए। नेक्स्ट है टीक वुड। टीक वुड जो होता है यह सबसे ज़्यादा मूल्यवान लकड़ी होता है, मोस्ट वैल्यूएबल timber होता है और इसका जो होता है रेसिस्टेंट पावर भी अन्य timber के रिस्पेक्ट में बहुत ज़्यादा होता है, जिसके कारण जो होता है वाइट एंट जो है इस पर आसानी से प्रभाव नहीं डाल पाता है। नेक्स्ट है seasoning of timber. Seasoning of timber से रिलेटेड जो IS code है वह है IS 1141 1958। इसको आपको ध्यान में रखना है कि सीजनिंग ऑफ timber से रिलेटेड IS code कौन है, तो IS 1141 1958। Seasoning of timber में क्या होता है कि timber में जो मॉइस्चर कंटेंट होता है उसको बाहर निकाला जाता है, एक्सपेल किया जाता है। उसके बाद जो है timber में जो सेप होता है उसको बाहर निकाला जाता है timber से। और एयर सीजनिंग का जो टाइम पीरियड होता है वह 2 से 3 महीना होता है। वुड का जो हम एयर सीजनिंग करते हैं वह का जो टाइम पीरियड होता है वह 2 से 3 महीने का होता है। उसके बाद है अगर हमको यूनिफॉर्म सीजनिंग करना है तब जो है हम इलेक्ट्रिक सीजनिंग का यूज करते हैं।
इलेक्ट्रिक सीजनिंग के द्वारा जो है यूनिफॉर्म सीजनिंग किया जाता है timber का। नेक्स्ट है timber और उसका क्या क्या यूज है, तो कुछ इंपॉर्टेंट timber है जैसे मलबेरी है, तो मलबेरी का यूज जो है स्पोर्ट जैसे बैट्स हो गया, विकेट्स हो गया, स्पोर्ट इंडस्ट्री में जो है मलबेरी ट्री का यूज किया जाता है। उसके बाद है जैक, जैक ट्री का यूज जो है जो म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट होता है उसको बनाने में किया जाता है। उसके बाद है देवदार, देवदार का यूज जो है रेलवे का जो स्लीपर होता है उसको बनाने में किया जाता है। ये काफ़ी इम्पोर्टेंट है कि रेलवे के स्लीपर को बनाने में किस timber का यूज किया जाता है, तो देवदार का यूज किया जाता है। उसके बाद है बबूल, बबूल का यूज जो है एग्रीकल्चर से रिलेटेड जो भी इंस्ट्रूमेंट बनाना होता है उसमें किया जाता है। उसके बाद है टीक, टीक का यूज जो है नाव बनाने में किया जाता है। उसके बाद है मैक्सिमम डिफ्लेक्शन इन timber जो होता है वह लेस देन होना चाहिए स्पॉन बाय 360। ये काफ़ी इम्पोर्टेंट है कि एक timber का जो मैक्सिमम डिफ्लेक्शन कितना होना चाहिए, तो जो स्पॉन है उस डिवाइडेड बाय 360 से कम होना चाहिए। नेक्स्ट है फ्रेंड, अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा हो तो वीडियो को लाइक, शेयर और अगर चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। नेक्स्ट है timber can be made fire resistant by soaking it in ammonium sulphate and Sir Abel's process. Timber को जो है फायर रेसिस्टेंट बनाया जा सकता है। कैसे बनाया जा सकता है? जब timber को जो है अमोनियम सल्फेट में जो है भिगो के रखा जाता है तब जो है timber जो है वह फायर रेसिस्टेंट बन जाता है। या सर एबल्स प्रोसेस के द्वारा जो है हम timber को फायर रेसिस्टेंट बना सकते हैं। तो सर एबल्स प्रोसेस में कैसे बना सकते हैं, तो सबसे पहले जो है timber को का जो सरफेस है उस पर सोडियम सिलिकेट का वीक सॉल्यूशन से पेंट किया जाता है। उसके बाद जो है सोडा का जो सिलिकेट होता है उसका कॉन्सेंट्रेटेड सॉल्यूशन या सिलेक्ट फैट लाइम का जो सॉल्यूशन होता है उससे पेंट किया जाता है। इसके से क्या होता है कि timber जो होता है वह फायर रेसिस्टेंट हो जाता है। यह प्रोसेस बतलाया था सर एबल्स साहब, इसलिए इस प्रोसेस को बोला जाता है सर एबल्स प्रोसेस।
नेक्स्ट है timber और उसका एवरेज लाइफ कितना होता है। तो अगर timber जो है हाई ड्यूरेबल है तब उसका एवरेज लाइफ जो है 10 साल से ज़्यादा होता है। अगर timber जो है मॉडरेट ड्यूरेबल है तब उसका लाइफ जो होता है वह 5 से 10 साल होता है। अगर timber जो है लो ड्यूरेबल है तब उसका लाइफ जो होता है वह 5 साल से कम होता है। नेक्स्ट है hard board are example of fibre wood. Hard board जो होता है वह फाइबर वुड का एग्जाम्पल है। नेक्स्ट है most commonly used base for timber painting white lead. White lead जो है एक ऐसा बेस है जो कि timber को पेंट करने में सबसे ज़्यादा यूज किया जाता है। यह काफ़ी इम्पोर्टेंट है, कई बार पूछा गया है कि timber पेंटिंग में कौन सा बेस सबसे ज़्यादा यूज किया जाता है, मोस्ट कॉमनली यूज होने वाला बेस कौन है, तो वाइट लेड है। उसके बाद है timber का क्वालिटी किस किस बात पे डिपेंड करता है। तो timber का जो क्वालिटी होता है वह ट्री के टाइप पे डिपेंड करता है। उसके बाद ट्री को जो काटा जाता है वह किस टाइम काटा जाता है उस बात पे डिपेंड करता है। और ट्री जो है कितना मैच्योर है या ट्री का एज क्या है इस बात पे डिपेंड करता है। इस बात पे डिपेंड नहीं करता है कि ट्री का क्या साइज है। इसको आपको ध्यान में रखना है कि साइज ऑफ ट्री पे जो है timber का क्वालिटी डिपेंड नहीं करता है। तो किस बात पे डिपेंड करता है, तो ट्री का किस टाइप का ट्री है, उसको किस समय काटा गया है और ट्री जो है कितना मैच्योर है, उसका एज क्या है। नेक्स्ट है ग्रूविंग। ग्रूविंग क्या होता है कि लकड़ी के अंदर में जो ग्रूव करने का प्रोसेस होता है उसको ग्रूविंग कहा जाता है। ग्रूविंग में जो है एक इलोंगेटेड स्पेस जो कि स्ट्रेट भी हो सकता है, कर्व भी हो सकता है, उसको जो है वुड के अंदर में किया जाता है। नेक्स्ट है वेनीर। वेनीर जो है इसको लकड़ी का लिबास भी बोला जाता है और इसका थिकनेस जो होता है वह 0.4 से लेकर 6 mm तक वेरी करता है। ये काफ़ी इम्पोर्टेंट है कि वेनीर का थिकनेस कितना होता है, तो 0.4 से लेकर 6 mm तक होता है। तो इसको प्राप्त कैसे किया जाता है, जैसे कि सपोज करिए एक लकड़ी का लॉग्स है, तो इसके जो है चारों ओर जो है एक शार्प नाइफ वाले जो है रोटरी कटर को घुमाया जाता है, जिससे जो है इसको जो है बहुत ही पतला पतला जो है पोर्शन प्राप्त होता है, जिसको वेनिर्स के नाम से जाना जाता है, जिसका थिकनेस जो है जनरली 0.4 से लेकर 6 mm तक होता है। नेक्स्ट है fibre saturation point in wood is reached when free water removed, repeat shrinkage, strength gain is repeat.
लकड़ी में जो है फाइबर सेचुरेशन पॉइंट कब प्राप्त होता है? जब जो है फ्री वाटर उससे निकाला जाता है, उसके बाद श्रिंकेज जो है रिपीटेडली होने लगता है, उसके बाद जो है स्ट्रेंथ जो है गेन रिपीट होने लगता है, तब जो है लकड़ी में फाइबर सेचुरेशन पॉइंट जो है प्राप्त होता है। नेक्स्ट है IS 287 1993 recommended for maximum permissible moisture content of timber 4 zones. Zone 1 जिसका मॉइस्चर कंटेंट जो है 40% से कम होता है। जोन 2 जिसका मॉइस्चर कंटेंट 40 से 50% होता है। जोन 3 जिसका मॉइस्चर कंटेंट 50 to 67% के आसपास होता है। जोन 4 जिसका मॉइस्चर कंटेंट 67% से ज़्यादा होता है। इसको आपको ध्यान में रखना है कि IS 287 1993 के द्वारा जो है timber का जो मॉइस्चर कंटेंट है उसके आधार पर 4 जोन में बांटा गया है। तो चारों जोन में पहला जोन का मॉइस्चर कंटेंट 40% से कम होता है, दूसरा जोन में मॉइस्चर कंटेंट 40 to 50% के आसपास होता है, तीसरा जोन जो है उसमें timber का मॉइस्चर कंटेंट 50 to 67% होता है और चौथा जोन में जो है 67% से ज़्यादा होता है मॉइस्चर कंटेंट timber का। नेक्स्ट है shear strength of timber depend on lining with fibre. Timber का जो शियर स्ट्रेंथ होता है वह फाइबर्स के जो लाइनिंग होते हैं उस पर डिपेंड करता है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट है इंडोजेनियस ट्री। इंडोजेनियस ट्री का जो है एग्जांपल हो गया बैम्बू, और एक्सोजेनियस ट्री जिसका एग्जांपल हो गया यूकेलिप्टस। ये दोनों काफ़ी इंपॉर्टेंट है, कई बार पूछा गया, इसको आपको ध्यान में रखना है। उसके बाद है ड्राई रॉट। ड्राई रॉट जो है काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसको कई बार पूछा गया है कि ड्राई रॉट का क्या कारण है। तो ड्राई रॉट का मेन कारण है lack of ventilation. Lack of ventilation के कारण जो होता है लकड़ी में ड्राई रॉट देखा जाता है। और इसमें क्या होता है कि timber जो है रिड्यूस टू पाउडर, और ड्राई रॉट के कारण जो है timber श्रिंक कर जाता है और वह जो है पाउडर के रूप में कन्वर्ट होने लगता है। नेक्स्ट है सैक। सैक क्या होता है कि longitudinal separation of wood between annual ring. लकड़ी का जो एनुअल रिंग्स होता है उसके जो लॉन्गिट्यूडनल सेपरेशन होता है उसी को सैक्स बोला जाता है। नेक्स्ट है स्टार सैक्स। स्टार सैक क्या होता है कि crack extend from bark towards sapwood. Star sac में क्या होता है कि बार्क से सैपवुड की ओर जो है क्रैक बढ़ता है। इसमें जो है स्टार सैक जो होता है वह बाहर की ओर जो है ज़्यादा चौड़ा होता है और पिथ की ओर जो है कम चौड़ा होता है। जैसा कि आप एग्जाम्पल यहाँ पे देख सकते हैं, पिथ हो गया लकड़ी का इनर पोर्शन जिसको पिथ बोला जाता है। तो इधर जो है स्टार सैक जैसे कि यहाँ पे बना हुआ है, तो इसमें जो है बाहर की ओर जो है ज़्यादा चौड़ा है और पिथ की ओर जो है यह बहुत ही नैरो है, जैसा कि आप फिगर में देख सकते हैं। उसके बाद है हार्ट सैक। हार्ट सैक क्या होता है कि स्टार सैक का जस्ट अपोजिट होता है, यह जो है इनर साइड में वाइडर होता है। नेक्स्ट है ब्लू स्टेन। ब्लू स्टेन क्या होता है कि timber का एक डिफेक्ट है जो फंगी के कारण होता है। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है कि फंगी के द्वारा जो डिफेक्ट होता है timber में उसको बोला जाता है ब्लू स्टेन। नेक्स्ट है वेट रॉट। वेट रॉट क्या होता है? Decay of timber due to alternate wetting and drying. Timber को जब अल्टरनेट रूप से जब उसको भिंगाया जाता है, सुखाया जाता है, तो जिसके कारण जो है timber में वेट रॉट डेवलप हो जाता है। नेक्स्ट है बार्क। बार्क जो है किसी भी timber या ट्री का जो है आउटर मोस्ट लेयर जो होता है उसी को बार्क बोला जाता है। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं कि इस लेयर जो है आउटर मोस्ट लेयर, इसी को बार्क यानी छाल बोला जाता है। कैम्बियम लेयर। कैम्बियम लेयर क्या होता है कि इनर बार्क और सैपवुड के बीच का जो timber का पोर्शन होता है उसी को कैम्बियम लेयर बोला जाता है। जैसा कि आप यहाँ देख सकते हैं इनर बार्क और सैपवुड के बीच का जो लेयर है इसी को बोला गया कैम्बियम लेयर। नेक्स्ट है सैपवुड। सैपवुड क्या होता है? Youngest layer of timber. Timber का जो सबसे नया लेयर होता है उसी को सैपवुड बोला जाता है। उसके बाद है हार्टवुड। हार्टवुड क्या होता है कि जो timber है उसका जो सेंट्रल पोर्शन है उसके चारों ओर का जो पोर्शन होता है उसी को बोला जाता है हार्टवुड। उसके बाद है पिथ। पिथ क्या होता है कि inner most central portion of tree. किसी भी वृक्ष या timber का जो सेंट्रल होता है पोर्शन उसी को पिथ बोला जाता है। नेक्स्ट है मेडुलरी ले। मेडुलरी ले क्या होता है? Thin radial fibre extending from pith to cambium layer. Pith से लेकर कैम्बियम लेयर तक जो बहुत ही पतला रेडियल फाइबर होता है उसी को बोला जाता है मेडुलरी ले। जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं इमेज में कि पिथ से लेके बहुत ही पतला ये जो रे गया है इसी को बोला गया मेडुलरी ले, जो कि पिथ से लेके कैम्बियम लेयर तक जाता है। नेक्स्ट है प्लाईवुड। प्लाईवुड जो होता है वह वेनीर और एडेसिव से मिलके बना होता है। काफ़ी इंपॉर्टेंट है, made up of veneer and adhesive. Plywood made up of veneer and adhesive. और यह जो है टीक वुड से बनाया जाता है। और प्लाईवुड का जो स्पेसिफिकेशन किया जाता है वह थिकनेस के आधार पर किया जाता है। ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है कि specification of plywood by its thickness. उसके बाद है प्लाईवुड का जो टेंसाइल स्ट्रेंथ होता है वह सभी दिशा में एक समान होता है। नेक्स्ट है age of tree can be predicted by counting the annual number of rings. ये काफ़ी इम्पोर्टेंट है कि किसी भी ट्री का जो एज कितना है इसको कैसे अनुमान लगाया जाता है, तो उसमें जो है एनुअल रिंग्स कितना है इसको काउंट कर लिया जाता है। जितना एनुअल रिंग्स होता है उस उतना ईयर का वह ट्री होता है। सपोज करिए अगर किसी ट्री में जो है 100 एनुअल रिंग्स काउंट किया गया, मतलब उस ट्री का एज जो है 100 साल है। नेक्स्ट है for durability test standard dimension of test specimen of wood 600 by 50 by 50 mm। Durability test अगर timber का करना है तो जो स्पेसिमेन वुड का लिया जाता है उसका डायमेंशन जो है 600 mm by 50 mm by 50 mm लिया जाता है। नेक्स्ट है strength of timber is maximum in parallel to the grain और 0 degree angle to the grain. ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है कि timber का जो स्ट्रेंथ होता है वह मैक्सिमम होता है ग्रेन के पैरेलल में या ग्रेन से जब 0 डिग्री एंगल पे होता है तब जो है timber का स्ट्रेंथ मैक्सिमम होता है। लॉग क्या होता है कि trunk of the tree left after cutting all the branch. एक वृक्ष का जितना भी शाखा होता है उसको जब काट लिया जाता है तो वृक्ष का जो तने बच जाता है उसी ट्रंक को जो है लॉग बोला जाता है। नेक्स्ट है The timber preservative creosote belongs to the group of tar oil type. Timber का जो परिरक्षक क्रियोसोट जो होता है वह टार ऑयल ग्रुप से संबंधित होता है। नेक्स्ट है फ्लैट सोइंग। फ्लैट सोइंग जो होता है यह सबसे इकोनॉमिकल मेथड होता है सोइंग का। नेक्स्ट है the ratio of modulus of elasticity of wood in the direction perpendicular to the grain to the value of in the direction parallel to the grain fall in the range 1/20 to 1/12। Grain के परपेंडिकुलर डायरेक्शन में और ग्रेन के पैरेलल डायरेक्शन में वुड का जो मॉडुलस ऑफ इलास्टिसिटी का रेंज होता है उसका रेशियो 1/20 से लेके 1/12 के बीच होता है। इसको आपको ध्यान में रखना है। तो फ्रेंड, इस वीडियो में इतना ही। अगर वीडियो आपको पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। अगर आप किसी भी टॉपिक पे वीडियो चाहते हैं तो कमेंट ज़रूर करें। अगर आपका कोई भी सवाल या सुझाव हो तो कमेंट में ज़रूर बतावें। Thanks for watching this video friend. Have a nice day. Thank you.